जय श्री राम। दोस्तों, रामनवमी का त्यौहार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि को मनाया जाता है। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार इस दिन मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी का जन्म हुआ था, तो ये दिन उनके जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों, अयोध्या में राजा दशरथ के घर महारानी कौशल्या जी की कोख से भगवान विष्णु के सातवें अवतार यानी भगवान श्री रामचंद्र जी ने जन्म लिया। रामनवमी के दिन अयोध्या तीर्थ स्थल में पवित्र सरयू नदी में जाकर के स्नान करने का बहुत ही ज़्यादा महत्व रहता है। तो यदि आप नहीं जा सकते हैं तो घर पर ही नहाने के जल में आप गंगा जल या सरयू नदी का यदि जल मिल जाता है वो आप डाल करके स्नान करें। तो पुराणों के अनुसार प्रभु श्री रामचंद्र जी का जन्म मध्यकाल में हुआ था, तो ये पूजन मध्यकाल में ही किया जाता है। यानी कि सुबह के टाइम तो माता सिद्धिदात्री का पूजन किया जाता है और उसके बाद में मध्याह्न काल में भगवान श्री रामचंद्र जी का पूजन किया जाता है। तो आपके पास यदि भगवान श्री रामचंद्र जी का बाल रूप हो, विग्रह हो या फोटो हो तो आप उन्हें पूजा में रखें। चौकी तो नवरात्रों की लगी हुई ही रहती है, आप चाहें तो वहाँ पर भी पूजन कर सकते हैं, नहीं तो अलग से भी आप इस प्रकार से चौकी लगा सकते हैं। राम दरबार है तो आप उन्हें पूजा में रख लें। चौकी के ऊपर आप लाल पीला वस्त्र बिछा करके गणेश जी विराजमान करना चाहें तो करें, क्योंकि हमने जो नवरात्रों की चौकी लगाई वहाँ पर भी गणेश जी विराजमान रहते हैं, तो कंपलसरी नहीं है। और इस प्रकार से देखिए, अगर आपके पास मूर्ति या विग्रह है तो आप पंचामृत से स्नान कराएं, फिर शुद्ध जल से स्नान कराएं, नहीं तो इस तरीके से आप सांकेतिक स्नान भी करा सकते हैं, जल के छींटे दे करके पवित्रीकरण कर लेंगे अपने ऊपर भी। उसके बाद में एक धूप दीप हम यहाँ पर प्रज्वलित कर देते हैं, धूप दीप जला देंगे। तो बहुत ही सिंपल साधारण सा ये पूजन होता है। और इसके बाद में देखिए, ऑरेंज सिंदूर हम हनुमान जी के लिए अवश्य रूप से रखेंगे, क्योंकि हनुमान जी बहुत ज़्यादा प्रिय हैं भगवान श्री रामचंद्र जी को। और राम द्वारे तुम रखवारे, यानी कि अगर हमें भगवान श्री रामचंद्र जी को प्राप्त करना है तो हनुमान जी को प्रसन्न करना बहुत ही अनिवार्य है। तो इसके बाद में देखिए हम टीका करेंगे गणेश जी को, राम दरबार में जितने भी उपस्थित हैं सभी को टीका करेंगे। आप इस पूजन में अपने लड्डू गोपाल को भी विराजमान कर सकते हैं, यदि आपके पास श्री रामचंद्र जी की फ़ोटो तस्वीर कुछ नहीं है, क्योंकि वो भी भगवान श्री रामचंद्र जी यानी कि भगवान विष्णु का ही स्वरूप है। तो देखिए इस प्रकार से हमने टीका कर दिया है। सीता मैया को हम सिंदूर से टीका करेंगे और अक्षत अर्पित कर देंगे। तो सुबह के टाइम हम कन्या पूजन आदि कर लेते हैं और हवन जो है इसका आप सामूहिक कर सकते हैं। जब आप दुर्गा माँ का हवन करें ना तो तभी भगवान श्री रामचंद्र जी के नाम से आप आहुतियाँ दे सकते हैं। तो हवन भी आज के दिन ज़रूर किया जाता है। तो यहाँ पर देखिए हनुमान जी का जो चोला चढ़ता है ना ऑरेंज सिंदूर का, वो हम यहाँ पर अर्पित कर देंगे। हनुमान जी को विशेष रूप से अति प्रिय होता है ये। इसके बाद में वस्त्र रूपी कलावा अर्पित कर देंगे और अगर आप चाहें तो जनेऊ भी अर्पित कर सकते हैं। पुराणों के अनुसार प्रभु श्री रामचंद्र जी का जन्म मध्यकाल में हुआ था। यही कारण है कि नवरात्र का व्रत रखने वाले इस दिन भी तीसरे प्रहर तक व्रत रखते हैं और फिर दोपहर के समय राम जन्मोत्सव मनाया जाता है। उस उत्सव के बाद ही व्रत का पारण किया जाता है। ये नवरात्र का अंतिम दिन होता है। इस दिन सुबह के समय सिद्धिदात्री माँ की पूजा होती है, कन्या पूजन होता है, हवन होता है और उसके बाद में श्री रामचंद्र जी का जन्मोत्सव मनाया जाता है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने अपने अमर महाकाव्य रामचरितमानस की रचना भी इसी दिन आरंभ की थी। तो इस दिन आप रामचरितमानस का भी अवश्य रूप से पूजन करें, पाठ करें। यदि आपके घर में रामायण नहीं है तो आप आज के दिन ज़रूर लेकर के आएँ और उनको आप अवश्य पढ़ें। जीवन में आपके बहुत ही ज़्यादा सकारात्मकता आएगी। भगवान श्री रामचंद्र जी ने अजय रावण राक्षस और उसके साथ अनेक राक्षसों का वध करके इस पृथ्वी को पाप के भार से मुक्त कराया था। भगवान श्री रामचंद्र जी जीव मात्र के कल्याण के लिए अवतरित हुए थे। वे हिंदू धर्म के परम पूज्य हैं। श्री रामचंद्र जी आदर्श पुत्र, आदर्श भ्राता, आदर्श पति, आदर्श मित्र, आदर्श स्वामी, आदर्श योद्धा एवं पुरुषों में सर्वोत्तम थे। जो भी भोग नैवेद्य, पंचमेवा का या कोई भी मौसमी फल आपके पास उपलब्ध हो, आप उसका भोग भगवान श्री रामचंद्र जी को लगाएं, क्योंकि नवमी का दिन होता है। इस दिन खीर, पूड़ी, हलवा आदि जिनके यहाँ नवमी पूजी जाती है तो ज़रूर बनता है, तो आप उसे भोग अवश्य रूप से भगवान श्री रामचंद्र जी को लगाएं। हलवा पूड़ी का आप भोग लगा सकते हैं, कोई भी मिठाई आपके पास उपलब्ध हो उसका आप भोग लगाएं। तो देखिए आज के दिन क्योंकि हवन अवश्य रूप से होता है, जिनके यहाँ नवमी होती है उनके यहाँ, जिनके यहाँ अष्टमी होती है तो अष्टमी के दिन हवन होता है, लेकिन जिनके यहाँ नवमी होती है तो आज के दिन अवश्य रूप से हवन होता है। तो आप चाहें तो उस हवन को, जो आप अष्टमी का जो नवमी का जो आप हवन कर रहे हैं उस सामूहिक उस हवन में ही आप श्री रामचंद्र जी के नाम की भी आहुतियाँ दे सकते हैं, नहीं तो आप अलग से भी हवन कर सकते हैं। मुख्यतः यही है कि आपको एक साथ ही एक हवन करना चाहिए, क्योंकि आज के दिन नवरात्रि संपूर्ण हो रहे होते हैं। तो गाय का उपला आप सुलगा लें या फिर लकड़ियों से भी आप हवन कर सकते हैं, नवग्रह की जो समिधा आती है उससे भी आप हवन कर सकते हैं या गाय के उपले से भी हवन कर सकते हैं। सुलगाने के बाद में घी की आहुतियाँ दें, सामग्री की आहुतियाँ दें। इस आहुति में आप गणेश जी के नाम की दें, सर्वप्रथम गौरी के नाम की दें, उसके बाद में दुर्गा माँ की दें और पितरों के नाम की दें, नवग्रह के नाम की आहुतियाँ दें, भगवान श्री रामचंद्र जी के नाम की भी आप आहुतियाँ एक साथ भी दे सकते हैं। तो ये हवन आज के दिन ज़रूर करना चाहिए। अगर आपके यहाँ अष्टमी के दिन हवन हो गया है तो रामनवमी के टाइम पे आपको इस तरीके का छोटा हवन अवश्य करें। और जो भी भोग सामग्री, हलवा, पूड़ी, खीर, जो भी पूड़ी पकवान, मिठाई आदि आपने बनाई है उसे इस प्रकार से आप अग्नि में ज़रूर अर्पित करें। इससे ये भोग प्रसाद जो होता है सीधे देवों तक पहुंचता है। अग्नि को देवों का मुख माना गया है, अग्नि के द्वारा ही सभी भोग प्रसाद सीधे प्रभु तक पहुंचता है। तो इस तरीके से आप छोटा सा हवन अवश्य रूप से करें। आज के दिन आप श्री राम रक्षा स्त्रोत का पाठ कर सकते हैं, श्री रामचरितमानस का पाठ कर सकते हैं, सुंदरकांड का पाठ कर सकते हैं और श्री राम जी की स्तुति का भी आप गान कर सकते हैं। घर में आप चाहें तो बधाइयाँ गा सकते हैं, रामलला के जन्मोत्सव की बधाइयाँ गा सकते हैं। छोटा सा आप अपने घर में कीर्तन करा सकते हैं सारी लेडीज़ मिल करके, बहुत ही शुभ रहता है। भगवान श्री रामचंद्र जी का जन्मोत्सव है, हमें पूरे हर्षोल्लास से मनाना चाहिए। पूजन बहुत ही सिंपल, साधारण, छोटा सा पूजन है, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा हमें सामग्री की आवश्यकता नहीं है। इससे पहले भी मैंने एक थोड़ा और ज़्यादा विस्तृत रूप में विधि विधान से श्री रामचंद्र जी का पूजन बताया है।
जन्मोत्सव का पूजन, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगी, उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखें। ये उससे भी सिंपल साधारण विधि है जिसमें मैं आपको बता रही हूँ कि किस प्रकार से आपको रामनवमी का पूजन करना है। उसके बाद में देखिए आरती कर लें भगवान जी की, गणेश जी की आरती करें, सभी की आप आरती कर लें। तो बहुत ही सिंपल साधारण सा पूजन है भगवान श्री रामचंद्र जी का जन्मोत्सव इस प्रकार से आप मनाएं। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको ज्ञानवर्धक लगा होगा। वीडियो यदि थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखें। दोस्तों मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय सिया राम दोस्तों।